दोस्तों, हाल ही में मेरे एक दोस्त ने मुझे एक PDF फाइल भेजी और उसने कहा कि सतीश, इस PDF फाइल में से मुझे वाटरमार्क रिमूव करना है, क्या हम ये रिमूव कर सकते हैं? ये आपका भी सवाल हो सकता है कि भाई PDF फाइल में से वाटरमार्क कैसे रिमूव करें। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ कि भाई बिना किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किए भी आप ये काम कर सकते हैं। जी हाँ, बिना किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किए हुए भी आप ऑनलाइन एक वेबसाइट की मदद से ये वाटरमार्क रिमूव कर सकते हैं, जिस वेबसाइट का नाम है light P D F dot com. तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इस वेबसाइट से क्या-क्या करते हैं जानने के लिए तो वीडियो एंड तक देखिए। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला टास्क है Remove Watermark from PDF। यहाँ पे मैंने एक PDF ओपन कर रखी है, जहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें वाटरमार्क बैकग्राउंड में आ चुका है। यहाँ पे स्किल कोर्स है, यहाँ पे सेकंड पेज पे भी देख सकते हैं आप स्किल कोर्स है, थर्ड पेज भी, तो सभी पेजेस पे यहाँ पे ये वाटरमार्क है और मैं सभी पेजेस से एक साथ रिमूव करना चाहता हूँ। तो मैं आऊँगा इस पर्टिकुलर लिंक के ऊपर, इस पेज के ऊपर, और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन में क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। लाइट P D F dot com नाम है ये इस पर्टिकुलर पेज का, ये वेब पेज का या फिर इस एप्लीकेशन का। यहाँ पे जाकर आप सिलेक्ट फाइल्स पे क्लिक कीजिए। आपको कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, बस डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे क्लिक कीजिए, आप इस पेज पे आओगे, यहाँ पे जाकर आपकी फाइल सेलेक्ट कर लीजिए PDF वाली जो वाटरमार्क वाली है, और उसे अपलोड कीजिए। अपलोड करते ही यहाँ पे Remove Watermark करके एक बटन आपको मिल जाएगा, क्लिक कीजिए उसके बाद। जैसे आप Remove Watermark बटन पे क्लिक करोगे, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ही सेकेंड्स में ये प्रोसेस होता है और हो गया है। डाउनलोड PDF, जो PDF आपने अभी Remove Watermark के लिए दी थी उसे डाउनलोड कर लेते हैं। वाओ, इंटरेस्टिंग। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका वाटरमार्क पूरा का पूरा प्रॉपरली गायब कर दिया गया है हर एक पेज में से। इंटरेस्टिंग। सो ये पहला टास्क इसका है। और उसके अलावा मतलब ये वाटरमार्क तो रिमूव करता ही है, और साथ में अगर PDF के कंटेंट भी आपको इरेज करना है तो भाई PDF टूल्स में आइए, यहाँ पे PDF Eraser आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने वैसे भी लिंक दे दी है। लाइट P D F dot com पे ये PDF Eraser है, मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। पहले मैं ये फाइल ओपन कर लेता हूँ, इसमें मैं कुछ कंटेंट को वाइट आउट करना चाहता हूँ तो मैं कर सकता हूँ। तो वो पूछ रहा है कि भाई कंसिस्टेंट इरेज और दूसरा है सिलेक्टिव इरेज। अब ये कंसिस्टेंट इरेज का मतलब होता है कि अगर आपने यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया, मैं चाहता हूँ कि सारे पेजेस में इस पोर्शन में जो भी कंटेंट है वो वाइट आउट हो जाए, राइट, इस तरह से। तो आप इस तरह से सारे पेजेस के कंटेंट एक साथ कर सकते हैं वाइट आउट इस पोर्शन में, या इस पोर्शन में जो कंटेंट है वो पूरे के पूरे वाइट आउट एक साथ हो जाएगा, राइट। आप इसे सिलेक्शन करके रख सकते हैं। या सिलेक्टिव इरेज मतलब आप चाहते हैं कि भाई यार इसी पेज का बस ये पर्टिकुलर कंटेंट इरेज होना चाहिए, सारे पेजेस का नहीं, तो आप इस तरह से वाइट आउट कर सकते हैं, राइट। ये ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है। तो मैं कंसिस्टेंट इरेज करता हूँ। मैं चाहता हूँ यार इस पर्टिकुलर पेज में सपोज ये लास्ट लाइन जो है वो सभी पेजेस में जितना भी लास्ट लाइन पे कंटेंट है इतना कंटेंट सपोज मैं इरेज करना चाहता हूँ। मैं भी फुटर हो सकता है, हेडर हो सकता है, कभी कोई लोगो हो सकता है, तो वाइट आउट हो जाएगा वो पूरा का पूरा अगर कहीं पे लोगो वगैरह ऐड है तो। तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और डिलीट बटन पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे डिलीट बटन पे क्लिक करूँगा ये प्रोसेस करना चालू करेगा और एंटायर PDF में जितने भी पेजेस है उस पर्टिकुलर लोकेशन पे जहाँ पे मैंने रेक्टेंगल ड्रॉ करके रखा है, हो सकता है आपका कोई भी वहाँ पे लोगो हो सकता है कंपनी का, उसको वाइट आउट करना एक ही पोजीशन पे सभी पेजेस पे वो ऐड है, या फुटर हो सकता है, हेडर हो सकता है, उसको एक साथ आप यहाँ पे कर सकते हैं। ये ऑलरेडी हो चुका है। एक्चुअली मुझे डाउनलोड फाइल करना होगा देखने के लिए, तो मैं डाउनलोड फाइल कर रहा हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे तो ये वाइट आउट हो चुका है, यहाँ पे भी बॉटम में आप देख सकते हैं वाइट आउट हो चुका है। बॉटम के कंटेंट, यहाँ पे कोई कंटेंट नहीं था, लेकिन बॉटम में कंटेंट जहाँ जहाँ है उस पेज पे ये पूरा का पूरा इतना लोकेशंस का वाइट आउट कर दिया उसने। Interesting, not just that guys. उसके अलावा ये लाइट पीडीएफ डॉट कॉम के ए आई टूल्स भी है। यहाँ पे आप ए आई टूल्स पे जैसे ही माउस लेके जाओगे तो आपको ढेर सारे ए आई टूल दिखाई देंगे। आप PDF के साथ चैट कर सकते हैं, ए आई की मदद से आप समराइज कर सकते हैं, ए आई एनालिसिस कर सकते हैं, ए आई क्रिएट माइंड मैप्स भी कर सकते हैं और PDF ट्रांसलेशन भी और ढेर सारी चीज़ें। फिलहाल मैं चैट PDF पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मेरी PDF अपलोड कर देता हूँ। देखते हैं यहाँ पे ये PDF के साथ चैट कैसे करेगा, राइट। मतलब हमें अपने PDF में कुछ सवाल पूछने तो हम पूछ सकते हैं। देखिए हमारी PDF को उसने रीड कर लिया, यहाँ पे कंटेंट जो PDF के दे दिए और साथ ही में उसने कुछ क्वेश्चंस दिए जैसे what are the key methodologist in data analytics and how do they differ. So ये क्वेश्चंस आप इसे पूछ सकते हैं और इसके जवाब वो PDF में से ढूंढेगा, या फिर यहाँ पे अपना खुद का क्वेश्चन लिख सकते हैं आप। तो मैं इसमें से एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर देता हूँ और ये जो भी क्वेश्चन है आप यहाँ पे खुद का क्वेश्चन भी टाइप करोगे तो बेसिकली आप जो भी क्वेश्चन टाइप करोगे PDF में उसका जो भी जवाब लिखा गया रहेगा वो यहाँ पे रिजल्ट ला के देगा उसका, राइट। PDF में से वो इंफॉर्मेशन ला के आपको यहाँ पे दे देगा। तो ये एक इंटरेस्टिंग है जो कि यहाँ पे एआई की मदद से हम PDF में चैट कर सकते हैं। इतना ही नहीं, हम अपने PDF को समराइज करना चाहते हैं तो एआई समराइज ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए और सिमिलरली अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे जाकर आप अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दीजिए और कुछ ही सेकंड्स के अंदर जो PDF के कंटेंट है ये इतने सारे आपको पढ़ने नहीं है, लेकिन ये सारे के सारे कंटेंट यहाँ पे समराइज करके आएंगे और यही आप पढ़ सकते हैं, राइट। सो ये बहुत ही यूजफुल टूल है गाइज। इसके अलावा ये लाइट PDF के अंदर आपको कन्वर्ट के टूल मिलेंगे, मतलब आपके PDF को कन्वर्ट करना है अलग-अलग फॉर्मेट में तो आप यहाँ से कर सकते हैं, जहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है PDF to Word, PDF to PPT, PDF to Excel, PDF to text and so many other options too. PDF tools में भी आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं edit PDF, watermark PDF, PDF watermark remover, PDF eraser and split PDF and so many other options. तो एक एक करके इनका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। उसके अलावा आप अपने PDF को प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। एंड ये सारे ऑप्शंस आपको अगर एक्सेस करने तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है, ज़रूर चेकआउट कीजिए। और ये वीडियो कैसा लगा ज़रा बता दीजिए कि भाई PDF के लिए ये बहुत ही आसान, कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, आसान तरीका है जो अपने PDF को एडिट कर सकते हैं आप आसानी से, वाटरमार्क रिमूव कर सकते हैं, वाइट आउट कर सकते हैं, या फिर PDF के साथ चैट भी कर सकते हैं। सो, कैसे लगा दोस्तों ये वीडियो? डेफिनेटली पसंद आया होगा तो लाइक शेयर और कमेंट करना। साथ ही में लाइट पीडीएफ डॉट कॉम के लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर चेक कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। Bye bye.